पॉर्न वीडियो फिल्म बनाने के मामले में गिरफ्तार हुए Raj Kundra high profile case का तार अब धनबाद से भी जुड़ गया है। दरअसल मिस इंडिया यूनिवर्स दो हज़ार उन्नीस रही परी उर्फ प्रियंका पासवान की शादी मई दो हज़ार इक्कीस में कतरास थाना क्षेत्र के नीरज कुमार से हुई थी। दोनों की पहचान Facebook के माध्यम से हुई, फिर शादी कर लिया, लेकिन अब इस रिश्ते में खटास आ गई है। परी पासवान ने कतरास थाना में दहेज मांगने का केस दर्ज करवाकर अपने पति को जेल भिजवा दिया है। वहीं दूसरी ओर परी के ससुराल वालों ने अपने बहू पर गंभीर आरोप लगाए हैं। ससुराल पक्ष का कहना है कि वो राज कुंद्रा की पॉर्न फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ी रही है। ये बात पता चली तो शादी से इनकार कर दिया था, लेकिन डरा धमकाकर उसके बेटे से शादी जबरन कर ली।
का मेरा मेन मकसद था कि मेरा एक छोटा भाई है नीरज कुमार पासवान, जिसको एक लड़की ने शादी का झांसा देकर उसको कतरई धनबाद बुलाती थी होटल में मिलने के लिए, लेकिन ये नहीं जाता था, ज़बरदस्ती बुलवाई वहाँ और तीन दिन रखी धनबाद होटल में। तो तीन दिन के बाद फिर वो लड़की जो है चली गई और अपने बारे में कुछ भी नहीं बताई। दूसरा बार जब नेक्स्ट बार आई मिलने के लिए धनबाद, तो वहाँ पर जो है उसको दिखाई अपने बारे में सब कुछ सच सच बताई कि मैं शादीशुदा हूँ, पहले से भी मेरा एक बेटी है, तो हम तुमसे शादी करना चाहते हैं। तो मेरा भाई जो है इन, इनकार कर दिया कि नहीं, हम शादी नहीं कर सकते, मेरा घर से नहीं एक्सेप्ट करेगा। तो उसके बाद वो मतलब धमकी वमकी दी इसको फंसाने के लिए कि हम जो है मतलब यौन के शोषण के केस में तुमको हम अंदर करवा देंगे, यही सब धमकी देकर। और वो लड़की पहले से भी लड़का लोग को धमकी दे दे के फंसाई है, उसका भी सबूत है मेरे पास। तो वही डर से मेरा भाई जो है उसके साथ शादी कर लिया और इसको हम लोग को कोई जानकारी नहीं था। मेरा नाना डेट किए थे रानीगंज में, तो हम लोग सब वही नानी घर में ही थे। तो वहीं से वो लड़का जो है उसके घर रांची जाकर वही लड़का शादी करके आया और उसका शादी में हम लोग का न सहमति था और ना ही हम लोग वहाँ मौजूद थे।
उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद फिर वो लड़की आई एक दिन के लिए यहाँ सोलह तारीख को। तो आने के बाद उसी दिन को क्या मतलब छोटा मोटा बकझक हुआ, उसका कोई वीडियो से रिलेटेड था जो मेरे भाई को पता चला, तो वही वीडियो के बारे में उससे पूछा, तो वही वीडियो को लेकर ही वो लड़की जो है थोड़ा सा बकझक की और जाकर थाना में एफ I R करवा दी कि हमसे दहेज मांगता है तो मारपीट करता है। तो शादी का दूसरा दिन से ही हमको मारपीट करने लगा और दहेज का प्रताड़ना करने लगा, जबकि शादी के बाद वो यहाँ पर थी ही नहीं। यहाँ पूरा अगल बगल जितना भी है सब कोई जानता है कि यहाँ पर वो आई ही नहीं, एक दिन के लिए मात्र आई थी। और उसके बाद वो एफ I R की और अभी डेली आती है कतरास थाना। और मेरा छोटा भाई नीर मेरा छोटा भाई नीरज के खिलाफ और मेरे खिलाफ चंदन कुमार पासवान।
किसके खिलाफ एफ I R की है?
आप क्या, अब आपको सच्चाई क्या पता चला उसके बारे में बताइए।
और उसके बारे में सच्चाई पता चला कि वो फ्रॉड लड़की है और पहले भी शादी मतलब शादीशुदा है और कितना शादी की है उसका हम लोग को पता नहीं, तीन चार का पता है और उसका पेपर भी है मेरे पास और बारह तेरह साल की बच्ची भी है। और वो लड़की पोर्नोग्राफी में काम करती है और उसका वीडियो का नाम है Application का हॉट हिट वीडियो। और वो लड़की जो है मेरे छोटे भाई नीरज को जेल भिजवा के ही रही है और अभी भी वो शांत नहीं है, अभी भी बोलती है क्या कि हम लोग को भी जेल भेजवा मतलब जेल जेल भेजवाएगी और वो दस लाख का डिमांड करती है कि जब तक नहीं मिलेगा तब तक हम तुम लोग का पीछे छोड़ेंगे नहीं।
क्या नाम है उसका?
उसका पॉर्न वीडियो वगैरह भी आप लोग देख।
हाँ, पॉर्न वीडियो भी है उसका ढेर सारा।
वो क्या नाम है उसका?
उसका नाम है प्रियंका कुमारी उर्फ परी पासवान।
वो जो आरोप लगाई है आपके खिलाफ में, क्या लगाई?
सब बेबुनियाद आरोप लगाई है कि हम लोग उसको मारते थे, पीटते थे और दहेज के लिए प्रताड़ना करते थे, जबकि ऐसा कोई भी बात नहीं है। एक दिन के लिए ही तो आई थी, सोलह तारीख को आई थी और उसी दिन शाम को ही जाके थाना में एफ I R कर दी।
जब हम लोग शादी नहीं किए तो दहेज मांगेंगे कैसे हम लोग?
मामला क्या है कि वो अपने मर्जी से शादी की है। वो लोग Facebook में सब मिली जुली है। उसको होटल में बुलाता था, ये लड़का जाता था, वो लड़की भी आती थी। कुछ दिन साथ में रहा, उसके बाद इसको बताया सच्चाई सब जाना। जब जानने के बाद लड़का बोला कि मेरा घर वाला तो रिस्पेक्ट नहीं करेगा, हम नहीं रखेंगे, तो हम नहीं करेंगे शादी। तो बोला नहीं शादी करेगा तो हम फंसा देंगे, जेल भेजवा देंगे। तो डर से कर लिया शादी, जाके भाग, वो भी भाग के किया शादी। पहले राजी थे हम लोग भी, फोटो दिखाया था कि हाँ शादी करेंगे, लड़की ठीक है भाई, अच्छा है लड़की, काम कर रहा, मिस इंडिया है, तो हम लोग शादी करने के लिए राजी थे। उसके बाद उसका सच्चाई जाने तो हम लोग नहीं नकारा चलेंगे, तो इसको फंसा उसा के अपना शादी कर लिया रांची में बुला के, वो गुमला में।
अब क्या हुआ?
मेरा मैं के ना
अब क्या हो रहा है?
अब क्या हो रहा, आप केस कर दिए, सबका नाम दे दी है थाना में, जेल मेरा देवर जेल चल गया है।
आपका देवर जेल में है, आपका वो क्या धमकी दे रही है अब?
आप धमकी दे रहे हैं कि आप लोग के भी जेल भेजवाएंगे, नहीं तो पाँच लाख रुपया दीजिए, उसके बाद हम पीछा छोड़ेंगे आप लोग का।
वहीं इस मामले में कतरास लिलोरी स्थान मंदिर में स्थित लक्ष्मण धर्मशाला में मिस इंडिया यूनिवर्स प्रियंका पासवान उर्फ परी पासवान ने एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया। प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए परी पासवान ने बताया कि उनके पति के परिजनों के द्वारा जो आरोप लगाए गए हैं उससे उनके सम्मान को ठेस पहुंचा है। प्रेस वार्ता में उनके पति के परिजनों ने आरोप लगाया कि शादी से पहले उनकी एक बेटी भी थी, जिसकी जानकारी उनके पति और उनके परिजनों को नहीं थी, जो कि सरासर गलत है। शादी से पहले मेरे पति मेरे घर आते थे और मेरी बच्ची के साथ खेलते थे, जिसकी फोटो और वीडियो मेरे पास मौजूद है। साथ ही डिवोर्स लेने के बाद ही मैंने दूसरी शादी की। और जहां तक राज कुंद्रा के प्रोडक्शन में पॉर्न मूवी का सवाल है तो मैं एक मॉडल हूं और मॉडल होने के नाते मैं वहां काम खोजने गई थी। मेरा पॉर्न वीडियो बनाया गया था, जिसकी जानकारी उसे दूसरे से पता चली। ये बात अपने पति को भी बताया था। अब जब दहेज मांगने का केस ससुराल वाले पर किया है तो पॉर्न वीडियो के नाम पर बदनाम किया जा रहा है। पॉर्न वीडियो के मामले में मैंने मुंबई आरोपियों के खिलाफ केस भी कर रखा है, जिसकी कॉपी मेरे पास मौजूद है।
सबसे पहले ये बताना चाहूँगी कि मैं Vivian Miss India Universe दो हज़ार उन्नीस रह चुकी हूँ और आप लोगों को पता है कि मैं बहुत ही सम्मानित लड़की हूँ, लेकिन अभी मुझे बहुत तरीके से जलील किया जा रहा है क्योंकि मेरी शादी अभी दो हज़ार इक्कीस में मई छब्बीस को हुई है कोल्डम निवासी नीरज पासवान से, और मेरी पहली शादी दो हज़ार चौदह में टूट चुकी थी, मेरा डाइवोर्स हुआ था, मेरी बेबी है। तो इनका कहना है कि इनको पता नहीं था कि मेरी बच्ची है, ये है बच्ची साथ में शादी से पहले की, ये है साथ में बच्ची शादी के टाइम की।
तो मेरा कहना है यहाँ बात डॉरी की चल रही है, अभी बात यहाँ पे पास्ट मेरे मेरे पास्ट को लेके किया जा रहा है। तब कहाँ थे ये लोग जब शादी से पहले जब बातें होती थी वीडियो कॉल पे बच्ची से, सब कुछ होता था, चैट होता था, हर कुछ उसको पता है लड़के को ए टू जेड मेरे बारे में। तो अभी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का क्या मकसद था मुझे जलील करने के लिए? क्योंकि अभी मैं आपको बता दूं कि मैं अभी कहाँ गया, मैं अभी इंडिया रिप्रेजेंट करने के लिए दुबई जा रही हूँ। मेरे मानहानि को ठेस पहुंचाने के लिए इन लोगों ने अभी ऐसा किया, क्योंकि अभी तुरंत पोस्ट हुआ है, मेरा सिलेक्शन हुआ है। आप अभी देख सकते हो जीके है जनरल नॉलेज झारखंड का, अभी दो हज़ार इक्कीस का है, उसमें आप मेरा नाम देख सकते हो। मैं अगर मैं चर्चित हूँ तभी मेरा नाम यहाँ पे है, अगर मैं कुछ हूँ, मैं मॉडल हूँ, हाँ मैं मानती हूँ मैं शॉर्ट ड्रेसेस पहनती पहनती हूँ। अगर मेरे मेरे साथ क्या हुआ है पास्ट में वो आपको पता है, तभी आप मेरे साथ शादी किए हो, मेरे साथ रहे हो। अभी यहाँ बात ये चल रहा है कि मेरे फादर को फोन करके पाँच लाख और एक गाड़ी मांगा गया है, कार, जिसके लिए मैं खिलाफ हुई। उसके बाद मेरे साथ सोलह तारीख को, सोलह मई को, ये जुलाई को मेरे साथ मारपीट किया गया है। उसके बाद मैं कतरास थाना में जाके एफ I R दर्ज की हूँ और अठारह तारीख से अठारह तारीख से मैं पी एम सी एच में एडमिट थी और एडमिट होने के बाद ये सारा पेपर है एडमिट का, मैं वहाँ पे एडमिट थी। इन लोगों ने कोई भी जानकारी नहीं ली मेरी और ना ही कुछ किया मेरे लिए। फिर
उनके परिवार ने कल एक रिकॉर्डिंग अवेलेबल कराया पत्रकारों को, जिसमें आपके पिताजी से बात हुई है और आप देंगे।
हाँ, तो अगर मैंने दस लाख मांगा है, ठीक है, दस लाख मैंने मांगा है तो उसका तो प्रूफ होगा। जैसे मैं, मेरे पास है कि हाँ कि वो दहेज मांग रहा है, मेरे पास भी रिकॉर्डिंग है। मेरी बड़ी वाली सिस्टर को फोन करके बोला गया कि हमें को दहेज चाहिए, मेरे फादर को उससे पहले फोन करके बोला गया है और ये रहा प्रूफ मेरे पास। इसके अलावा भी बहुत सारा प्रूफ है जो मेरे पास है कि मुझे चाहिए दस लाख या फिर उन लोगों को चाहिए। अगर लड़का कुछ करता, उसके पास प्रॉपर्टी होता, कुछ होता, नौकरी होता, तब मैं लालच में आती, जबकि लड़के के पास तो कुछ है नहीं।
रांची बरियातू थाना में भी एक लड़का के ऊपर आप केस किए हैं,
वो सब मेरे पास है, वो किसी भी लड़की का हक होता है, बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल नहीं है कोई केस, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
गुमला में गुमला में भी किए हैं। गुमला में गुमला में कांड संख्या है, कांड संख्या है अंकित एकल।
एक मिनट, सबसे पहला चीज मेरा पास्ट क्या है, लड़का कितना सारा लड़की लेके आता है वहाँ पे बैक वाले रूम पे, तो वो भी मेरे पास प्रूफ है, तो मैं वो भी प्रूफ करूँ।
हाँ।
अगर पास्ट चल रहा है, यहाँ पे डाउरी का एक्ट चल रहा है, तो डाउरी एक्ट पे बात क्यों नहीं हो रहा है?
इस संबंध में डी एस पी अमर कुमार पांडे ने बताया कि सारे बिंदुओं पर जांच की जा रही है, लगाए गए आरोप का सत्यापन किया जा रहा है, जल्द ही सच्चाई सामने आएगी, उसके बाद त्वरित कार्रवाई की जाएगी।
एक पीड़ित पीड़ित महिला परी पासवान के द्वारा कतरास थाना में महिला प्रताड़ना एवं दहेज प्रताड़ना के संबंध में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है, जिसमें उनके द्वारा अपने पति, सास और जेठ के विरुद्ध महिला प्रताड़ना एवं दहेज मांग किए जाने से संबंधित प्राथमिकी कराई गई है। अनुसंधान के क्रम में उनके पति को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेजा गया है और अन्य बिंदुओं और अन्य लोगों की संलिप्तता पर अनुसंधान जारी है और जल्द ही इसमें और भी जो भी नए तथ्य सामने आएंगे उसके अनुरूप जो है कार्रवाई की जाएगी।
उसमें एक मामला आ रहा है कि परी पहले से ऑलरेडी शादीशुदा थी, गलत बात बताकर वो शादी की और
Facebook में प्यार हुआ और ये शादी हो गई।
शादी।
ये सभी तथ्य अग्रतर अनुसंधान के क्रम में आएंगे और अभी इसमें कुछ भी कहना जल्दबाजी होगी। अभी ये उनके द्वारा आरोप लगाया जा रहा है तो उस आरोप का प्रति सत्यापन किया जाएगा, तदुपरांत इस पर अग्रतर विधि सम्मत कार्रवाई की जाएगी।
बहरहाल दहेज मामले में आरोप प्रत्यारोप होने की बात सामने आने पर माया नगरी मुंबई की काली सच्चाई सामने आ गई है। हालांकि मिस इंडिया यूनिवर्स कितना सच बोल रही है ये तो पुलिस जांच से खुलासा हो सकेगा। Bureau report, mirror media, Dhanbad.